सिक धर्म के दसवे गुरू गुर्गोविन सिंग जी का आज 397 प्रकाश परो मनाया जा रहा है। शिमला के ओल्ड बस स्टैंड के नजदी किस्थित गुरुद्वारा श्री सिंग सभा में इस परो को धुमधाम से मनाया गया। सुबह से ही गुरुद्वारा में किर्टन किये गया, साथ ही गुरुद्वारे में लंगर भी लगाये गया। गुरुद्वारा सिंग श्री सिंग सभाश शिमला के जनरल सेकेटरी सेवा सिंग ने बताया कि गुरुगोविन सिंग सिंग सिक धर्म के दसवे गुरु है। गुरुगोविन सिंग जी ने पॉंटा साहिब गुरुद्वारा की स्थापना की और सिख सिंधान्तों के बारे में प्रचार किया। गुरुगोविन सिंग जी ने यहां तीन साल भिताया थे। गुरुगोविन सिंग जी ने खालसा और सिखों के धार्मिक गुरुगरंद साहिप को ही सिखों के अगले गुरु के रूप में नामित किया था। उन्होंने बताए कि गुरुगोविन सिंग जी के आदर्शों को सिख धर्म ही नहीं बलकि पूरी दुनिया के लोग अनुसरण करते हैं. और गुरुगोविन सिंग हमारे लिए एक बड़ी खुशे की बाद जी है कि जिस तर्थी में हम बैठे हैं। गुरुगोविन सिंग पादशाह पॉंटा साथ भी के तक्रीब साड़े तिन चार साल जहां और रहे हैं। और इसी वक्त जो गुरुवानी स्टेज पर उचारन ह आपके जिए हैं। यह बाद कि गुरुगोविन सिंग साफлагों ने स्रवांस निया है। सर्वांस थान ही हैं। उन्हे नौ साल की उमर में अपने पतार स works औरने से रूड़ुगों खेदाध प्ली में दिल़्ी भीजा उच्छा दिया। इस लिए कि कैश्मिर के पंड़त वहां उरंगजेव अरॉंगजेव उनको तुखी कर रहा था था तर्म चोड़ने के लिए बोल रहा था कि आप इस्लम में आजाओ नए तो उनके के हजार पंडर जोत मरवा जिए गे और उनके जन्जी उतार जिए के गे तो पर बात तब गुरु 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 तिए कि आपने सीज का बलीदान दो तब हमारी जान बच लगती है तो वह पहुंचे हैं अनन्दपूर साफ उसकत गुरु गोविंसिंग पादिशा नौ साल की उमन में थे नाम उनका था उसकत गुबिंदर आये तो उन्हें अपने पिता को गहां वे यह जो आपके सावने खड़ हैं यह कौन है तो गुरु तेग बादिशाम का है कि कश्मीर के पंड़त हैं इनको रंग जो है मुसल्मान वो इनका तरह बदना चाहते हैं मुसलाव बनाना चाहते हैं तो यह मेरी शर्ण में आये हैं कि इस वक्त अगर कोई महा पुर्ष अपने बलीदान दे तब जाके इ की बनाना से बड़ महा पुर्ष इस वकिट संसार में कोई नहीं है तो आपको ही बल्यान देना पड़े गा तो गुरु तेह इंग बल्यदा साबने जाके इपना सीजिक अपने दिया तब इनको ग्राश वीति थी। गुरू गुरु गुरु बन सुंपाज शाह हमारे सिर् एक संसार के लिए ए गुरू गुरुम साथ नो एक गदि दे दी, कि आज के बाद को देत अरीक गुरू नी होता है गहिस ऑपने गुरू माननना है जी मानयों परगड गुरुं की दे तो उसके बाद सब सिख्ण को हुकुम है गुरु मानियो गरंत गुरु गरंत जी मानियो परिक्ड गुरां की दे तो उसके बाद सारे संसार में इस वके तक ए दाद जो गुरु को भी सिख्ण ने हमें दी है हमें उसके लल गया है वो गुरु गरंत साथ है एक भी जहां बात पर सिखहों का इधी लीविंग गुरु अथी, शिख्स गुरू गुरुफ का इधी लीविंग गुरु आथी sick तो, हम अ करकाशद देजी मिला रहे हुआं हुआ है. ладноको ंविश्थ तक चल लेका से हुआ हूं कुछ जो है तक्रीबन देस साड़े देस से तकी चलेगा तो यहात हम आपके खत्म करता हूँ